Namaskar dosto, मेरा नाम है Mohit sharma और स्वागत है आपका अपने ही channel Barbarik coaching में। ये हमारा eveningbooster 2 है और ये इसीलिए लाया जाता है ताकि जो आपने पूरे दिन भर पढ़ रखा है उन चीज़ों को आप बूस्टअप कर सकें और अपने जो भी आपने चीज़ें पढ़ रखी हैं उनको आप एनालाइज कर सकें। तो उससे पहले मैं आपको एक ऐप के बारे में बताना चाहता हूँ जिस ऐप का नाम है pariksha app। अगर आप किसी भी टेस्ट की तैयारी कर रही हैं, चाहे वो H P J O I T की हो, कांस्टेबल की हो या कोऑपरेटिव बैंक की या कोई भी हिमाचल प्रदेश का एग्जाम हो, तो उसके लिए आप एक कोड यूज़ कर सकते हैं Barbarik 50, जिसमें आपको 50% ऑफ रहता है और आप बहुत अच्छे से अपने टेस्ट की तैयारी कर सकते हैं। तो इस ऐप का जो आपको लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहाँ पे जाकर के आप इसे क्लिक करके ऐप को डाउनलोड कीजिए और अपने तैयारी अच्छे से कीजिए। बात करते हैं आज के पहले सवाल की। तो आज का हमारा पहला सवाल दोस्तों ये है कि शिमला में एक थिएटर है, उस थिएटर का नाम है गेटी थिएटर। ये कब खोला गया था? तो ऑप्शंस आपके सामने रखिए 1856, 1852, 1887 या 1869। तो इसका जो सही उत्तर है वो है दोस्तों 1887। तो यहाँ पे जो सबसे पहला एक्ट किया गया था वो था time will tell. Time will tell जो था सबसे पहला यहाँ पे एक्ट परफॉर्म किया गया था। महारानी विक्टोरिया में जब आए थे ये, तो उनके लिए ये गेटी थिएटर खोला गया था, वो 1887 के आसपास आए थे। दूसरा सवाल, हिमाचल प्रदेश के पहले उपराज्यपाल कौन थे, यानी हिमाचल प्रदेश के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं Y S Parmar, colonel Kaman Singh, major general Himmat Singh और शिवानंद रमौल। तो इसका जो आपका सही उत्तर है दोस्तों वो है option number C, major general Himmat Singh. एक चीज़ और देखिए, मैं जो eveningbooster 1 लाया था उसमें मुझे कहा गया था कि आप सर इन चीज़ों को एक्सप्लेन भी कीजिए। तो देखिए, अगर आपको सवाल पूछा जाए कि टोटल लेफ्टिनेंट गवर्नर जनरल कितने रहे, तो तब आपने कहना है कि टोटल रहे 6। तो उसमें सबसे पहले थे आपके मेजर जनरल हिम्मत सिंह, दूसरे नंबर पर थे बजरंग बहादुर, तीसरे नंबर पर थे विश्वनाथन, तीसरे नंबर पर थे भगवान सहाय, चौथे नंबर पर थे ओम प्रकाश और पांचवें नंबर पर थे बहादुर सिंह। पांचवें नंबर पर कौन थे? बहादुर सिंह। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, पहले पे थे हिम्मत सिंह, दूसरे में थे बजरंग बहादुर, तीसरे में थे विश्वनाथन, चौथे में थे भगवान सहाय, पांचवें में थे ओम प्रकाश और छठे में थे बहादुर सिंह। तो हिमाचल प्रदेश में जो टोटल आपके लेफ्टिनेंट गवर्नर बोले तो उपराज्यपाल रहे हैं वो रहे हैं 6। ठीक है जी, चलिए अगला सवाल। तमसार पर्वत हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है चंबा, किन्नौर, लाहौल स्पीति और शिमला। तो इसका जो आपका सही उत्तर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर ए, चंबा। अब देखो, अगर आपको तमसार आए तब तो आपने करना है चंबा और ध्यान रखना है ये क्या है, एक पर्वत। अगर यहीं पे आपको आ गया दोस्तों लिखा हुआ तामसर, क्या लिखा हुआ आ गया तामसर, तो ये एक क्या है, ये एक दर्रा है, ये एक दर्रा है और ये है आपका कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। ये कहाँ पे है? कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। तो आपने ध्यान रखना है तमसार और तामसर दोनों अलग-अलग हैं।
चौथा सवाल, कौन सी नदी रावी की सहायक नदी नहीं है? इनमें से ये काफ़ी ट्रिब्यूटरीज हैं, कौन सी जो है रावी की ट्रिब्यूटरी नहीं है? तो ऑप्शन है स्यूल, बांदल, बैरा या मनालस। तो इसका जो आपका सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर डी मनालस। ये जो है ये है रिवर ब्यास की, और ये जो स्यूल नदी है ये रावी नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। ठीक है जी, चलिए अगला सवाल। अच्छा, उससे पहले मैं आपको एक चीज़ के बारे में बताना चाहता हूँ दोस्तों, अगर आप HP Police कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं और अगर आप एक टेस्ट देना चाहते हैं तो वो केवल थर्टी नाइन रुपीज़ का टेस्ट रहेगा। उसमें हमारे द्वारा दोस्तों, टीम के द्वारा, Barbarik coaching की टीम के द्वारा सवाल बनाए गए हैं, जो लिंक के थ्रू आपको टेस्ट रहेगा, उसी समय आपके मार्क्स मिलेंगे और उसी समय आपको बताया जाएगा कि आपका कितना स्कोर रहा। और इस टेस्ट की केवल कीमत है दोस्तों थर्टी नाइन रुपीज़, जिससे आप एनालाइज कर सके हैं, कर सकते हैं कि आपने कैसी तैयारी आपकी चल रही है। इसमें आपका Hindi, reasoning, mathematics, current affairs, हर एक चीज़ अच्छे से कवर रहेगी। ठीक है जी, अगर आपका ये रिस्पॉन्स अच्छा रहता है तो इसके लिए इसके बाद आपको दोस्तों और भी टेस्ट सीरीज लाएंगे जिसमें छः सात टेस्ट इकट्ठे रहेंगे। बात करते हैं अगले सवाल की। हिमाचल प्रदेश का प्रसिद्ध, हिमाचल प्रदेश में एक बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है जिस मंदिर का नाम है मृकुला देवी का मंदिर दोस्तों। तो ये जो मृकुला देवी का मंदिर है, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये लाहौल स्पीति में है। कहाँ पे है? लाहौल स्पीति में, और लाहौल स्पीति के है ये उदयपुर में। तो ये किस चीज़ से बना है? पत्थरों व स्लेटों से, केवल लकड़ी से, पक्की ईंटों व मिट्टी से, या नक्काशी वाले पत्थरों से? तो आपको जानकर हैरानी होगी कि ये जो पूरा का पूरा मंदिर बना है ये सिर्फ एक पेड़ से बना है और ये पूरा का पूरा लकड़ी का है। इसकी छत लकड़ी की है, इसका जो फर्श है वो लकड़ी का है, हर एक चीज़ लकड़ी से बनी हुई है। ठीक है, और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि जो माता मृकुला देवी का मंदिर है ये किस माता को समर्पित है। अगला सवाल, हाँ, जून से दोस्तों आपका सब इंस्पेक्टर का कोर्स भी शुरू होने वाला है, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं और अपना स्लॉट बुक करवाना चाहते हैं तो इस नंबर पे व्हाट्सएप कर देना, आपको फ्री सब इंस्पेक्टर वाले कोर्स में जोड़ दिया जाएगा। अगला सवाल, झमाकड़ी कहाँ का लोक नृत्य है? झमाकड़ी या झमाकड़ा कुछ भी आ गया दोस्तों तो आपने ध्यान रखना है। ऑप्शन है कुल्लू, कांगड़ा, चंबा और शिमला। तो इसका जो आपका सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर बी, कांगड़ा। चलिए, टौणी देवी मंदिर कहाँ स्थित है? टौणी देवी का जो मंदिर है ये कहाँ पर है? ऑप्शन हैं सुंदरनगर, ऊना, बिलासपुर या हमीरपुर। तो इसका जो आपका सही उत्तर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर डी, हमीरपुर। किस वर्ष हिमाचल प्रदेश में संपूर्ण विद्युतीकरण का उद्देश्य प्राप्त कर लिया था? विद्युतीकरण यानी दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी का जो उद्देश्य था वो प्राप्त कर लिया था। तो इसका जो सही उत्तर है, ऑप्शन आपको दे रखी है 2011, 1986, 1988 या 1974। तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर सी 1988, एट्थ का सी। अगला सवाल, श्री साई विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? ये एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, तो पूछा गया है ये कहाँ पर है? पालमपुर में, मंडी में, सोलन में या धर्मशाला में? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर ए पालमपुर। एक चीज़ का आप ध्यान रखना दोस्तों, कई बार ऐसा रहता है कि एक यूनिवर्सिटी पूछी गई थी अभी हाल ही में जो जेओए का एग्जाम हुआ था, एटर्निटी यूनिवर्सिटी थी, शायद यही होगी जो वड़ू साहिब में थी। तो ऐसी जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ है वो भी पूछी जा रही हैं, तो आपने ध्यान रखना है। और एक करंट अफेयर का क्वेश्चन आपके लिए ऐड किया गया है कि जो Himachal Pradesh public service commission है शिमला यानी HPPSC, तो उसके जो अध्यक्ष बने हैं उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है दोस्तों अजय कुमार। अगर ये वीडियो आपके लिए अच्छी लगे और फ़ायदेमंद हो तो वीडियो को Share ज़रूर कीजिए दोस्तों, और eveningbooster को पी लीजिए। That's enough for today, thank you.